हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel three little tutor में। आज हम आपके लिए लेके आए हैं kendriya vidyalaya Balvatika admission से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी। जैसा कि आप लोग को जानकारी हो गई है कि केंद्रीय विद्यालय में बाल वाटिका के एडमिशन तीन अप्रैल से शुरू हो रहे हैं और जिन केंद्रीय विद्यालयों में बाल वाटिका के एडमिशन होने हैं वो केंद्रीय विद्यालय इस संबंध में नोटिस भी निकाल रहे हैं। तो बहुत सारी नोटिस आ गई है, मैंने वीडियो बना के आपको बता भी दिया है और बहुत सारे केंद्रीय विद्यालय से नोटिस आना अभी बचा है। तो मैं एक लिस्ट लेके आया हूं जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि किस स्टेट में कितने केंद्रीय विद्यालय में इस सत्र में बाल वाटिका के एडमिशन होंगे। तो ये लिस्ट मैं लेके आया हूँ आपके लिए और ये लिस्ट स्टेट वाइज है, तो आप अपने स्टेट में देख सकते हैं कि कितने केंद्रीय विद्यालय में बाल वाटिका की क्लासें चलेंगी और ये रीजन वाइज भी मैंने बनाया है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं कि वो कौन से केंद्रीय विद्यालय हैं जिसमें बाल वाटिका के एडमिशन होंगे। तो इस वीडियो में हम देखेंगे state wise Balvatika की लिस्ट और साथ ही साथ देखेंगे बाल वाटिका की संपूर्ण जानकारी, मतलब उसके एडमिशन से संबंधित पूरी जानकारी इस वीडियो में हम देखेंगे। तो चलिए सबसे पहले लिस्ट देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमने लिया है राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली को। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में तीन केंद्रीय विद्यालय हैं जिनमें बाल वाटिका की क्लास चलाई जा रही हैं। वह है केंद्रीय विद्यालय अर्जनगढ़, केंद्रीय विद्यालय रोहिणी सेक्टर और केंद्रीय विद्यालय सेक्टर फाइव नरेला। इसके बाद जो है वह मध्य प्रदेश का केंद्रीय विद्यालय है, जो भोपाल रीजन में तीन केंद्रीय विद्यालय में बाल वाटिका की क्लास चलाई जाएगी। और इसमें पहला है केंद्रीय विद्यालय दतिया मध्य प्रदेश और केंद्रीय विद्यालय और केंद्रीय विद्यालय Eklavya model residential school campus Barwani. जो जबलपुर रीजन में आते हैं उसमें भी तीन केंद्रीय विद्यालय में बाल वाटिका की क्लास चलाई जाएगी। पहला है केंद्रीय विद्यालय जबलपुर, दूसरा है केंद्रीय विद्यालय ऑर्डिनेंस फैक्ट्री खमरिया जबलपुर और तीसरा है केंद्रीय विद्यालय सिंगरौली। तो ये कुल मिला के मध्य प्रदेश में छः केंद्रीय विद्यालय में बाल वाटिका की क्लास चलाई जाएगी। इसी तरीके से यूपी में यूपी में भी पांच केंद्रीय विद्यालय में बाल वाटिका की क्लास चलाई जाएगी, जिसमें वाराणसी रीजन में दो केंद्रीय विद्यालय, आगरा में दो केंद्रीय विद्यालय और लखनऊ में एक केंद्रीय विद्यालय हैं। तो वाराणसी में है केंद्रीय विद्यालय नंबर वन गोरखपुर, फिर दूसरा है केंद्रीय विद्यालय सिद्धार्थनगर, तीसरा है जो आगरा रीजन का है वह है केंद्रीय विद्यालय ललितपुर और चौथा है केंद्रीय विद्यालय इटावा। लखनऊ रीजन में एक ही केंद्रीय विद्यालय में है केंद्रीय विद्यालय I am Lucknow में। तो नेक्स्ट जो स्टेट है वह है उड़ीसा। उड़ीसा के तीन केंद्रीय विद्यालय में बाल वाटिका की क्लास चलाई जाएगी। जो पहला है वह केंद्रीय विद्यालय नंबर टू संबलपुर, दूसरा है केंद्रीय विद्यालय आईआईटी भुवनेश्वर और तीसरा है केंद्रीय विद्यालय नयागढ़ पुरी। जो आगे स्टेट है वह है केरला। केरला में भी तीन केंद्रीय विद्यालय में बाल वाटिका की क्लास है, केंद्रीय विद्यालय कोलम, केंद्रीय विद्यालय केपा रामेश्वरम केरला के तीन केंद्रीय विद्यालय में बाल वाटिका की क्लास चलाई जाएगी। पहला है केंद्रीय विद्यालय कोलम, दूसरा है केंद्रीय विद्यालय केपा और तीसरा है केंद्रीय विद्यालय नंबर टू कालीकट। फिर नेक्स्ट है हरियाणा। हरियाणा के दो केंद्रीय विद्यालय में बाल वाटिका की क्लास चल रही हैं और इसमें इस साल एडमिशन होंगे। केंद्रीय विद्यालय नंबर तीन एनआईटी फरीदाबाद, केंद्रीय विद्यालय नंबर वन अम्बाला कैंट हरियाणा। इसके बाद जो स्टेट है वह है बिहार। बिहार के तीन केंद्रीय विद्यालय में बाल वाटिका की क्लास चलाई जाएगी जो कि पटना रीजन में आते हैं। तो पहला केंद्रीय विद्यालय है सासाराम, दूसरा केंद्रीय विद्यालय है अररिया रखीपुर अररिया बिहार और तीसरा केंद्रीय विद्यालय है रमना मुजफ्फरपुर। नेक्स्ट जो है वह है कर्नाटका। कर्नाटका के दो केंद्रीय विद्यालय में बाल वाटिका की क्लास चलेंगी। पहला केंद्रीय विद्यालय है number one air force station Bengaluru और दूसरा है केंद्रीय विद्यालय M E G centre station Jones road Siwan Chetty garden Bengaluru Siwan में है। नेक्स्ट जो है वह है पंजाब। पंजाब में भी दो केंद्रीय विद्यालय में बाल वाटिका की क्लास चलाई जाएंगी, जिसमें पहला है केंद्रीय विद्यालय सेक्टर आठ मोहाली और दूसरा है केंद्रीय विद्यालय नंबर वन थिमाया मार्ग बसंत बाग भटिंडा। जो नेक्स्ट स्टेट है वह है तमिलनाडु। तमिलनाडु में भी दो जगह केंद्रीय विद्यालय की क्लास चला सॉरी बाल वाटिका की क्लास चलाई जाएगी। केंद्रीय विद्यालय नंबर वन जिपमेर पांडिचेरी और केंद्रीय विद्यालय आईआईटी कैंपस चेन्नई। इसके बाद है आसाम। आसाम में दो केंद्रीय विद्यालय हैं, केंद्रीय विद्यालय कामरूप स्टेट आसाम और केंद्रीय विद्यालय सेंट्रल यूनिवर्सिटी तेजपुर। नेक्स्ट है राजस्थान। राजस्थान में भी दो जगह चलेंगी, केंद्रीय विद्यालय हनुमानगढ़ और केंद्रीय विद्यालय श्री गंगानगर। उसके बाद है जम्मू एंड कश्मीर, यहाँ भी दो जगह चलेगी, केंद्रीय विद्यालय नंबर वन उधमपुर और केंद्रीय विद्यालय नंबर वन श्रीनगर। नेक्स्ट है वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल में भी दो जगह चलेंगी, केंद्रीय विद्यालय बलियांगुल बलियांगुल मैदान कैंप कोलकाता और केंद्रीय विद्यालय कौशीपुरे। फिर है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में भी दो केंद्रीय विद्यालय में बाल वाटिका की क्लास चलेगी, केंद्रीय विद्यालय नंबर वन कोलाबा और केंद्रीय विद्यालय एनडीए खड़गवासला पुणे। फिर है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ में भी दो केंद्रीय विद्यालय में बाल वाटिका की क्लास चल रही है, केंद्रीय विद्यालय नारायणपुर छत्तीसगढ़, केंद्रीय विद्यालय राजनांदगांव छत्तीसगढ़। उसके बाद है गुजरात। गुजरात में एक केंद्रीय विद्यालय में चल रही है, वह है केंद्रीय विद्यालय number one air force station Bhuj Gujarat. Next है उत्तराखंड। उत्तराखंड में भी एक ही में चल रहा है, केंद्रीय विद्यालय Indian institute of petroleum Mokhampur Dehradun Uttarakhand. Telangana में भी एक ही जगह चल रहा है, केंद्रीय विद्यालय नंबर टू गोलकोंडा हैदराबाद तेलंगाना। आंध्र प्रदेश में भी एक ही जगह चल रहा है, केंद्रीय विद्यालय एनएडी विशाखापट्टनम। झारखंड में भी एक ही जगह चल रहा है, केंद्रीय विद्यालय सीआरपीएफ रांची झारखंड।
मेघालय में भी एक ही जगह चल रहा है, केंद्रीय विद्यालय एयरफोर्स स्टेशन शिलोंग। हिमाचल प्रदेश में भी एक ही जगह चल रहा है, केंद्रीय विद्यालय हॉल कैंपा पालमपुर हिमाचल प्रदेश। तो इतने जगह केंद्रीय विद्यालय के एडमिशन इस साल भी होंगे। ये state wise list थी जिसमें मैंने आपको बताया है कि इतने जगह केंद्रीय विद्यालय के बाल वाटिका के एडमिशन होंगे। तो अगर आप इनमें से किसी एक केंद्रीय विद्यालय के नज़दीक रहते हैं या आपके स्टेट में ऐसा कोई केंद्रीय विद्यालय इस लिस्ट में था तो आप अपने बच्चे का एडमिशन करा सकते हैं। अब हम देखेंगे बाल वाटिका एडमिशन 2023-24। तो 2022-23 में उनचास केवी में बाल वाटिका के एडमिशन हुए। इस सत्र 2023-24 में भी उनचास केवी में बाल वाटिका के एडमिशन स्टार्ट हो गए हैं। तो जो ये एडमिशन स्टार्ट हुए हैं ये केवल 49 केवी में स्टार्ट हुए हैं, बाकी किसी नए केवी में स्टार्ट होने की अभी कोई सूचना नहीं है। जैसे ही इस संबंध में कोई सूचना प्राप्त होगी हम आपको आकर बताएंगे। इस सत्र में जो उनचास केवी में बाल वाटिका के एडमिशन होंगे वह केवल बाल वाटिका वन में एडमिशन होंगे, बाल वाटिका टू और बाल वाटिका थ्री में नहीं होंगे, क्योंकि ये एडमिशन क्लास वन से अलग हो रहे हैं, क्लास टू के साथ हो रहे हैं। इसका मतलब ये है कि जितनी वैकेंसी है उतने ही एडमिशन होंगे। तो अब वैकेंसी समझ लेते हैं। तो बाल वाटिका वन में तो टोटल वैकेंसी रहेगी, मतलब अगर किसी स्कूल में 40 सीट का एक सेक्शन है तो बाल वाटिका वन में 40 बच्चों का एडमिशन होगा, क्योंकि वो फ्रेश एडमिशन हो रहा है। लेकिन बाल वाटिका टू और बाल वाटिका थ्री में एडमिशन कम होंगे या तो नहीं होंगे, क्योंकि अगर पिछले सत्र में मान लीजिए किसी स्कूल में 40 बच्चों का बाल वाटिका वन में एडमिशन हुआ था तो वो बच्चे इस सत्र में बाल वाटिका टू में जाएंगे। तो अगर वो 40 के 40 पूरे बच्चे बाल वाटिका टू में चले जाएंगे तो कोई वैकेंसी नहीं रहेगी। इसी तरीके से बाल वाटिका टू वाले बाल वाटिका थ्री में जाएंगे तो बाल वाटिका थ्री में भी कोई वैकेंसी नहीं रहेगी। लेकिन यदि बाल वाटिका टू में पिछले सत्र में कम एडमिशन हुए थे या कुछ बच्चों ने अपना नाम कटा लिया है या ट्रांसफर चले गए हैं तो उस कंडीशन में दो सीट, चार सीट, पाँच सीट बाल वाटिका टू और बाल वाटिका थ्री में खाली रह सकती है। तो बाल वाटिका टू और बाल वाटिका थ्री में इस सत्र में बहुत कम एडमिशन होंगे, दो, चार या ना के बराबर एडमिशन होंगे। लेकिन बाल वाटिका वन में एडमिशन हो रहे हैं और चालीस सीट की फुल स्ट्रेंथ के साथ हो रहे हैं। तो उम्मीद करता हूं कि ये समझ में आ गया होगा कि बाल वाटिका टू और थ्री में इस साल एडमिशन क्यों नहीं हो रहे हैं। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं भारत सरकार नई शिक्षा नीति को लागू करने का मास्टर प्लान बना रही है। जैसे आप भी तमाम देखते रहते हैं कि शिक्षा नीति को लागू करना है, स्टेट को दबाव दिया जा रहा है कि नई शिक्षा नीति को लागू किया जाए, एज के बारे में तमाम चीज़ें आ रही हैं, स्टेट को बोला जा रहा है कि आप नई शिक्षा नीति वाली एज लागू करिए। तो भारत सरकार इसके लिए बहुत परेशान है, बहुत प्रयास कर रही है। तो ऐसे में हो सकता है कि अगले एक दो महीना में बाल वाटिका के संबंध में कुछ और अच्छी न्यूज़ मिले और मई तक इसकी पूरी संभावना भी है कि और भी स्कूलों में और भी केंद्रीय विद्यालयों में बाल वाटिका के एडमिशन हों।
नेक्स्ट है बाल वाटिका के फॉर्म कब से भरे जाएंगे? तो बाल वाटिका के फॉर्म कक्षा दो और आगे की कक्षाओं के साथ तीन अप्रैल से एक साथ भरे जाएंगे। मैंने जनवरी में बताया था कि बाल वाटिका के फॉर्म कक्षा दो और आगे की कक्षाओं के साथ भरे जाएंगे। मैंने जितने भी बाल वाटिका के वीडियो बनाए हैं इसके पहले उन सब में बताया था कि कक्षा दो के साथ ही बाल वाटिका के फॉर्म भरे जाएंगे, लेकिन मुझे ये उम्मीद थी कि बाल वाटिका की क्लास और बढ़ाए जाएंगे, जो कि अभी नहीं बढ़ाए गए हैं। मुझे अभी भी उम्मीद है कि बाल वाटिका की क्लास और भी केंद्रीय विद्यालय में बढ़ाएंगे जाएंगे, जिसकी सूचना आपको मई जून में मिल सकती है। अभी केवल उनचास के में फॉर्म भरे जाएंगे, मई तक इसमें और के भी शामिल हो सकते हैं। तो ये था बाल वाटिका से संबंधित पूरी जानकारी जो मैं आपके लिए लेके आया था। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thank you, thank you for watching.